कोरोना महामारी को लेकर देश भर में लॉकडाउन 4.0 जो लगाया गया था, अब वो समाप्त होने जा रहा है। लेकिन उससे पहले ही मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने Rajasthan में लॉकडाउन 5.0 का ऐलान कर दिया है। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों के साथ हुई बैठक में निर्णय लिया, जिसमें 31 मई के बाद प्रदेश भर में रात्रिकालीन कर्फ्यू जारी रहेगा। शाम सात बजे से सुबह सात बजे तक इमरजेंसी सेवाओं के अलावा सब कुछ बंद रहेगा और साथ ही सभी नागरिकों को कोरोना को लेकर जारी की गई एडवाइजरी का भी पालन करना होगा। और इसी के साथ मुख्यमंत्री ने एक और ऐलान किया, जिसमें मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने अधिकारियों को ये निर्देश दिए कि सुप्रीम कोर्ट की भावना के अनुसार निजी अस्पतालों में कोरोना के निःशुल्क इलाज के लिए एडवाइजरी की जाए। जो अस्पताल इस एडवाइजरी का उल्लंघन करे उसके खिलाफ कार्रवाई हो। इसी के साथ सीएम गहलोत ने प्रदेश के सभी जिला अस्पताल से सब सेंटर तक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करने के निर्देश दिए ताकि जुलाई अगस्त में आने वाले कोरोना के दूसरे दौर से निपटा जा सके। और इसी के साथ मुख्यमंत्री ने बच्चों के टीकाकरण और राजकीय चिकित्सालय में मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य सेवाएं सुनिश्चित करने के भी निर्देश दिए। वहीं मुख्यमंत्री ने श्रमिकों को सुगमता से रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए सोमवार से राज कौशल Rajasthan एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का शुभारंभ करने की भी बात कही।